नमस्कार दोस्तों, मैं Amit Dev आप सभी का फिर से एक बार स्वागत करता हूं मेरी यूट्यूब की चैनल के अंदर। दोस्तों 11 बजे सुबह में मैंने ट्रेलर देख लिया था सोलेमन सलमान भाई का जो राधे का था वो, लेकिन बिल्कुल मज़ा नहीं आया था। लेकिन इसीलिए मैं वीडियो नहीं बनाने वाला था, लेकिन शाम होते होते मैंने सभी रिव्यूअर्स का वीडियो देखा तो सभी लोगों को ऐसा बोल रहे हैं कि ज़बरदस्त भाई, मज़ा आ गया भाई, गजब का ट्रेलर है, फाड़ दिया ये वो, कोई मतलब रिव्यू दिल से भी कर दिया है कि लोगों ने ऑनेस्ट रिव्यू दिया है कि भाई नहीं मज़ा आया। तो सोचा चलो मैं भी अपनी तरफ से भी बता ही दूँ कि भाई मुझे कैसा लगा ये ट्रेलर। तीन बात है इसके बारे में। पहली बात है दबंग थ्री से बहुत ही अच्छा था। ट्रेलर में जितना हाइप था मतलब देखने का, कल से जो हो रहा था कि भाई राधे का टीजर आ रहा है, most wanted India most wanted भाई का ट्रेलर आने वाला है, वो कुछ ऐसा हमें मज़ा नहीं आया। सलमान की एंट्री तो बिल्कुल फीकी थी, मतलब कुछ क्या यार एंट्री में आया चला आया, तीन चार लोगों को साथ लेके चला आता है, झुंड में तो सुअर आते हैं, ऐसा कुछ लगा मुझे तो। बाकी ट्रेलर में ऐसा कुछ हाइप क्रिएट नहीं हुआ कि भाई बहुत मज़ा आ जाए, चलो यार क्या ट्रेलर था, क्या रिएक्शन दूँ, ऐसा कुछ नहीं था। एक बात मतलब ऑनेस्टली मैं बोलता हूँ कि जो मूवी का ट्रेलर थोड़ा वीक हो वो मूवी में कंसेप्ट और कंटेंट अच्छे आते हैं, ऐसा हमने बॉलीवुड में कई बार देखा है। तो अभी देखते हैं क्या होगा। इस ट्रेलर में तो बहुत मज़ा नहीं आया, लेकिन स्टोरी देख के तो कुछ ऐसा लग रहा है कि मतलब अच्छा होगा, मज़ा आएगा मूवी में, जैसे वांटेड में आया था। तो आशा रखता हूँ कि इंडियाज़ मोस्ट वांटेड भाई राधे हमारे लिए कुछ अच्छी न्यूज़ लेके आए, जैसे ही मूवी आने वाला है। ये दोनों प्लेटफॉर्म पे साथ ही में रिलीज़ होगा। हमारे पास तो जी फाइव है, इसलिए थिएटर में जाके कोरोना से लड़ने का हमारा कोई मतलब ऐसा प्लान नहीं है, शांति से घर बैठ के देखेंगे। आप कहाँ देखने वाले हो ये हमें कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए हमारी चैनल को। Tata, bye bye, see you.